दो साल मैंने सिस्को में AI किया, उसके बाद आर्टिफिशिया में भी AI किया, माइक्रोसॉफ्ट में भी काफ़ी कुछ समझा AI के बारे में और माइक्रोसॉफ्ट में जाके अच्छे से UI किया। तो मैंने दोनों फील्ड्स को देखा है, समझा है, दोनों के प्रोज एंड कॉन समझ में आते हैं और इसलिए मैं कहता हूं कि तुम्हें AI क्यों नहीं करना चाहिए। गुरमीत का मैसेज आया कि भैया AI के ज़माने में आप UI UI करते रहते हो, UI क्यों सीखे? सबसे पहला रीजन, बैरियर टू एंट्री काफ़ी हाई है। गुरमीत से मैंने पूछा, गुरमीत तुम्हें मैथ्स कितना पसंद है? गुरमीत ने कहा भैया ठीक ही ठाक है, एग्जाम के लिए पढ़ लेती हूँ। AI में तो तुम्हें पीएचडी लेवल का मैथ्स चाहिए, बहुत अच्छा मैथ्स चाहिए अगर सही में AI का जॉब क्रैक करना है तो। और उसके बाद भी तुम्हें एंट्री लेवल AI जॉब से मिलते हैं। तो इसलिए AI में घुसना इतना आसान नहीं है। सिर्फ मैथ्स से नहीं डरा रहा हूँ, पीएचडी लेवल तक पढ़ने के लिए बहुत सारा पेशेंस, टाइम और पढ़ाई में मन भी लगना चाहिए। UI में देखो क्या होता है, UI में तुम 50 से 100 घंटे के अंदर बेसिक UI समझ चुके होते हो। तुम एक दो वेबसाइट बना सकते हो, किसी एनजीओ का, किसी बिरयानी वाले का वेबसाइट लेकर बनाओगे, कुछ पैसे भी कमा सकते हो, पाँच सौ, हज़ार, दो चार हज़ार रुपये भी कमा सकते हो आराम से। मैंने तो ऐसे ही शुरू किया था और ऐसे शुरू करके धीरे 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 सीख सकते हो पैसे कमाते हुए। जब मैंने शुरू किया UI करना तो मैंने दो हज़ार रुपये में एक बिरयानी वाले की वेबसाइट बनाई थी। जब मैंने अपने माइक्रोसॉफ्ट की जॉब छोड़ी उस समय मेरा सैलरी एक करोड़ था। तो ये बहुत आराम से ग्रेजुअल सक्सेस हो पाता है और एकदम से आपको घुसने के लिए बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे घंटे नहीं लगाने पड़ते। दूसरा रीजन क्यों तुम्हें AI नहीं करना चाहिए, क्योंकि ऑटोमेशन सबसे पहले AI के जॉब सिखाएगा। गुरमीत ने बोला क्या AI में एंट्री लेवल jobs लगाना इतना मुश्किल है? कहा कि देखो अभी तो एंट्री लेवल jobs मिल जाते हैं AI की। एक मिनट के लिए देखते हैं गुरमीत कि आज के टाइम पे एंट्री लेवल AI jobs कौन सी है। डेटा क्लीनिंग है, डेटा माइनिंग है, डेटा इंजीनियरिंग है, फीचर इंजीनियरिंग है, बहुत बेसिक jobs है। बैठ के बोला जाता है AI, लेकिन तुम करते वही हो जो दिनेश कर रहा था, hot dog not a hot dog. दिन भर हॉट डॉग्स और बाकी गंदी गंदी फोटोज अपलोड करते रहोगे और बताते रहोगे कि ये हॉट डॉग है ये नहीं है। इसमें बहुत सारे jobs हैं, पर बेटा ये AI jobs नहीं है, ये मैनुअल डेटा एंट्री वाली jobs है। होगा क्या, एक सेकंड रुको, होगा क्या मैं बताता हूं तुम्हें। विथ टाइम ये सारे, ये सारा जो डेटा है, जो डेटा सेट है, वो ऑटोमेट हो जाएगा, वो अपलोड हो जाएगा और इसके बाद इन चीज़ों की जरूरत नहीं पड़ेगी तुम्हें। तो ऐसे लो लेवल एपीआईज तुम्हें बनाने नहीं पड़ेंगे और हाई लेवल एपीआईज बनाने के लिए या हाई लेवल रिसर्च करने के लिए तुम्हें बहुत ज़्यादा पढ़ना होगा। और देखो मैं एक बात और कहता हूं हमेशा कि जॉब के पीछे नहीं, करियर के पीछे भागो। ये जो डेटा क्लीनिंग, डेटा टैगिंग का जॉब है, ये जॉब है, इसमें कोई करियर नहीं है। ऐसा नहीं कि अगर तुम आज 500 डेटा टैग कर पा रहे हो तो कल 2000 टैग करने लगोगे, तुम्हारी स्पीड बढ़ जाएगी, बिल्कुल नहीं। ये हमेशा एक जॉब ही रहेगा, बीपीओ जैसा चीज है। इसमें एंट्री लेवल जॉब लेके अपने करियर का बंटाधार मत करना। गुरमीत ना इतने आसानी से पीछा नहीं छोड़ने वाली थी। उसने बोला कि भैया मन मुझे बहुत, अगर मैं मन लगा के पढ़ ही लूं, अगर मैं मन लगा के सब कुछ कर ही लूं, तो क्या मुझे अच्छी जॉब मिल जाएगी? बहुत ही भारी दिल से मुझे कहना पड़ा कि तब भी चांसेस कम है। मैं बताता हूँ क्यों कम है, क्योंकि इंडिया में AI के अच्छे प्रोजेक्ट्स ही कम है, इंडिया में AI के अच्छे स्टार्टअप्स ही कम है। AI के जितने काम माइक्रोसॉफ्ट, गूगल, अमेजॉन के होते हैं, इन फैंग कंपनीज के होते हैं, वो सारे के सारे इंडिया के बाहर होते हैं। तो आपके बहुत कम चांसेस है कि आपको बहुत अच्छा करने पर भी एक अच्छा प्रोजेक्ट, एक अच्छा काम भारत देश के अंदर मिल जाए। तो अगर मम्मी पापा के पास पैसा है विदेश में आपको पढ़ाने का, और अगर आपको मन है विदेश में रह के वहां काम करने का, तो शायद चांसेस हैं, कम ही सही पर चांसेस हैं कि आपको अच्छा काम मिल सके वहां। गुरमीत ने चौथी चीज पूछी बहुत मजेदार कि भैया अगर इतना ही प्रॉब्लम है तो AI के इतने कोर्सेज क्यों बिक रहे हैं, इतना मार्केटिंग क्यों हो रहा है, फास्टेस्ट ग्रोइंग फील्ड क्यों कहा जा रहा है? देखो, फास्टेस्ट ग्रोइंग फील्ड या स्टैट से खेलना गुरमीत बहुत आसान चीज है। कल को AI में चार jobs थे, आज आठ jobs हैं, तो आपने क्या कहा, जॉब के नंबर हो गए टू एक्स। कल को UI में सौ jobs थे, आज एक सौ बीस जॉब हैं, तो वन पॉइंट टू एक्स ही हुआ। तो फास्टेस्ट ग्रोइंग का मतलब ये नहीं है कि नंबर ऑफ jobs बढ़ गए हैं, और नंबर ऑफ jobs का भी ये मतलब नहीं कि क्वालिटी ऑफ career बढ़ गया है। देखो कि jobs किस तरह के हैं, उनके नंबर्स कितने सारे हैं, एब्सोल्यूट नंबर्स पे ध्यान दो, एब्सोल्यूट क्वालिटी पे ध्यान दो, तो पता चलेगा कि AI में बहुत ही कम jobs हैं इंडिया में अच्छे career वाले। मैं माइक्रोसॉफ्ट का एग्जांपल ही लेता हूँ। माइक्रोसॉफ्ट में अगर हजार इंजीनियर्स थे तो उसमें पंद्रह अच्छे AI रिसर्चर्स थे। ये रेशियो चलता है थाउजेंड टू ट्वेंटी का, थाउजेंड टू फिफ्टी का। इससे ज्यादा AI रिसर्चर्स माइक्रोसॉफ्ट भी नहीं रखता है, तो बाकी छोटी कंपनीज का तो छोड़ ही दो। एक बार के लिए एग्जाम्पल लेते हैं, जीमेल देखा है तुमने, उसमें AI आता है, AI में वो बताता है कि ये सेंटेंस ऐसे पूरा कर लो। स्पॉटिफाई देखा है, उसमें AI आता है, ऑटोमेटिकली प्लेलिस्ट सेट कर देता है। ऐसे कई सारे ऐप्स तुमने देखे होंगे जिसमें AI का यूज होता है, होता है, हम सब जानते हैं बिल्कुल बढ़िया से। पर जरा एक बार सोचो, AI का फीचर क्या है, एक या दो? UI के कितने फीचर्स है उसमें? ऐप को खुलने से लेके बंद होने तक तुम जितनी बार जितने बटन्स क्लिक करते हो, जितने स्क्रीन्स चेंज होते हैं, जितना डेटा लोड होता है, जितना डेटा से इंटरेक्शन होता है, सारे के सारे फीचर्स कौन बना रहा है, AI या UI? एक चीज और समझना है इस चीज में, जो AI का एपीआई बनता है, वो प्रिडिक्ट करने वाला, टेक्स्ट प्रिडिक्ट करने वाला, प्लेलिस्ट बनाने वाला, वो एक बार बनता है। UI में वही चीज चार बार बनती है। एक बार डेस्कटॉप ऐप पे बनती है, एक बार आईओएस ऐप पे बनती है, एक बार एंड्रॉइड ऐप पे बनती है, एक बार वेब ऐप पे बनती है। तो आपको सेम फीचर को चार जगह चलाने के लिए भी चार UI इंजीनियर्स लगेंगे वर्सेस एक AI engineer लगेगा जो एक एपीआई बनाया है। इस बात को पांच सेकंड दो और अच्छे से समझो कि किस चीज की डिमांड ज्यादा है, और जिस चीज की डिमांड ज्यादा है, डेप्थ ऑफ career है उस फील्ड में, उस फील्ड में जाओ। इसलिए मैं बोलता हूं कि UI की फील्ड में जाओ। एक सेकंड रुको, कमेंट में मुझे ये बताओ कि क्या तुम्हें भी कोई AI कोर्स बेचा गया है कॉलेज में, तुम्हें AI सीखने के लिए, रिसर्च पेपर पब्लिश करने के लिए, AI पे काम करने के लिए पुश किया जा रहा है? अगर हाँ तो कमेंट में मुझे बताओ कि क्या हुआ है। गुरमीत थोड़ी निराश हो गई थी, बेचारी का मन उदास हो गया था, तो उसने कहा कि भैया क्या AI में पैसा भी नहीं है? देखो, इस बात से मैं अग्री नहीं करता। AI में पैसा है। AI में सच में जो AI के टॉप रिसर्चर्स हैं, टॉप वन परसेंट रिसर्चर्स हैं, वो काफ़ी अच्छा पैसा कमाते हैं, उनकी काफ़ी डिमांड होती है, उनको गूगल माइक्रोसॉफ्ट आपस में झगड़ते रहते हैं, अमेजॉन झगड़ता रहता है। पैसा तो है, इसमें कोई दो मत नहीं है। लेकिन जितना पैसा AI के टॉप वन परसेंट में है, उतना पैसा सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग के टॉप वन परसेंट में भी है। अगर तुम उतना साल, उतनी मेहनत, उतनी शिद्दत लगाओगे सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में, तो तुम्हें उतनी ही डिमांड, उतना ही पैसा उसमें भी मिल जाएगा। टॉप वन परसेंट तुम किसी भी फील्ड में हो, अगर तुम टॉप वन परसेंट हो तो तुम्हारी डिमांड और तुम्हारा पैसा रहता है। लेकिन फिर से मैं हर बार कहता हूं कि टॉप वन परसेंट के लिए मत खेलो। देखो कि टॉप वन परसेंट में कितने लोग हैं, सौ लोग हो सकते हैं या दस लोग हो सकते हैं, तो वो गेम खेलो जिसमें सौ लोग हो सकते हैं ताकि तुम्हारे चांसेस बढ़ जाएं। टॉप वन परसेंट क्रिकेटर के पास बहुत पैसा होता है, लेकिन जो रेस्ट टेन परसेंट है उसके पास क्या है? कुछ नहीं है। चलो पांच परसेंट के पास तो रणजी खेलने के बाद एक रेलवे की सरकारी नौकरी भी हो जाती है, उसके नीचे क्या है? कुछ नहीं है, है ना। सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में अगर तुम टॉप वन परसेंट नहीं भी हो, तुम रेस्ट फाइव परसेंट हो, रेस्ट टेन परसेंट हो, रेस्ट फिफ्टी परसेंट हो, तो भी तुम्हारे पास एक डिसेंट पेइंग जॉब रहती है versus hot dog not a hot dog. देखो तुम मेरे एग्जाम्पल ही ले लो, बोकारो से हूं मैं, बहुत ज्यादा एक्सपोजर नहीं था, छोटा सा छोटा सा शहर। उसके बाद एक टीयर थ्री कॉलेज गया, वहां भी बहुत एक्सपोजर नहीं मिला, वहां से भी बहुत अच्छे प्लेसमेंट्स नहीं हुए, लेकिन फिर भी आदमी माइक्रोसॉफ्ट में घुसा, अच्छा खासा सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग सीखा, बढ़िया खासा वन सी आर का पैकेज लिया, अच्छी मस्तानी लाइफ बनाई अपने लिए। नॉर्मल लोगों के लिए भी सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग कई सारे द्वार खोल सकता है। मुझे लगता है अब गुरमीत थोड़ा हार मान चुकी थी, उसने लास्ट क्वेश्चन पूछा कि भैया लेकिन सब बोलते हैं कि AI जो है वो फ्यूचर है, उसका स्कोप फ्यूचर में है। देखो इस बात पे मेरा जवाब हमेशा यही रहता है कि टेक में फ्यूचर जैसा कुछ होता ही नहीं है। टेक में आपको हर तीन चार साल पे एक लर्निंग साइकिल आती है, आपको सीखना होता है और आगे बढ़ना होता है। अभी से दस साल पहले जेक्वेरी का क्या बोलबाला था, पांच साल पहले एंगुलर का क्या बोलबाला था, आज सबको रिएक्ट कर रहे हैं। सबको उसी चीजों पे नई नई चीजें बनती रहती हैं और नई नई चीजें आपको सीखनी पड़ती रहती हैं। तो अगर आप सोचो कि टेक में, स्पेशली टेक में, अगर आप सोचोगे कि मैं आज ये चीज सीख लूं और बीस साल, तीस साल, पचास साल मुझे कुछ सीखना ही ना पड़े, तो बंधु ऐसा हो ही नहीं सकता। कोई भी चीज फ्यूचर प्रूफ है ही नहीं टेक में। जो AI भी तुम आज सीखोगे वो चार साल, पांच साल, दस साल बाद किसी और रूप में होगी, किसी और प्रारूप में होगी, है ना। ऐसा नहीं है कि जो जो लोग आज से तीस साल पहले लीनियर रिग्रेशन कर रहे थे वो आज भी वही कर रहे हैं। आज उन्होंने चेंज कर दिया, आज न्यूरल नेटवर्क पे पूरा का पूरा काम हो रहा है और न्यूरल नेटवर्क में भी कितना डीप लेवल काम होने लगा है आज के टाइम पे। ऐसा नहीं कि AI फ्यूचर प्रूफ है, AI के अंदर भी सीखना पड़ेगा, UI के अंदर भी सीखना पड़ेगा, प्रोग्रामिंग के अंदर भी सीखना पड़ेगा, लेकिन जो कोर इंजीनियरिंग की जो आपकी स्किल है ना, वो टाइमलेस हो जाती है। दस साल पहले मैंने प्रोग्रामिंग शुरू की थी, दस साल पहले मैंने इंजीनियरिंग शुरू की थी, आज भी अगर मुझे कुछ सीखना होगा तो कुछ घंटे कुछ दिन लग सकते हैं, उससे ज्यादा टाइम नहीं लगता। तो अगर इन केस ऐसा हो जाए कि सारे के सारे jobs AI के ही होंगे, तो भी ये जान लो डेटा टैगिंग वाले से ज्यादा तुम्हारा स्कोप होगा, क्योंकि तुम एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर होगे। एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर को हमेशा पहले मौका मिलेगा इन तरह के jobs में घुसने के लिए, क्योंकि लर्निंग आपके लिए ईजी होगी। तो फिर फाइनली गुरमीत से मैंने पूछा कि गुरमीत तुमने इस पूरे कॉन्वर्सेशन में क्या सीखा, और पता है गुरमीत ने क्या कहा? बहुत अच्छा कहा कि भैया मैंने सीखा कि AI अभी करना नहीं, करियर के लिए UI है सही।